Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो चल रही है maths की क्लास और ये रिवीजन क्लास है और इस क्लास में हम पिछले कुछ वर्षों के आए हुए पेपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखिए बोर्ड प्रश्न पत्र जो आपके सामने है ये है वर्ष 2019 का। ओके, गणित मध्य प्रदेश कक्षा 12 है। तो अब हम ऐसे इसके कंसेप्ट, इसके पेपर्स करने जा रहे हैं। तो एक एक क्वेश्चंस करेंगे, ऑब्जेक्टिव पे पकड़ बनाएँगे कि किस तरीके से हमको एग्जाम में आने वाले समय में ऑब्जेक्टिव कैसे करना है, स्पीड कैसे बढ़ानी है, पेपर की स्कीम को समझेंगे। तीन घंटे का समय है। पहले पेपर हंड्रेड मार्क्स का होता था, अब आपका पेपर एट्टी मार्क्स का होता है क्योंकि ट्वेंटी मार्क्स के आपके प्रोजेक्ट और इंटरनल हैं। चलिए तो आगे बढ़ाते हैं। पहला है, सबसे पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प का चुनाव करें। ओके, और आपके सामने क्वेश्चन दिया गया है कि यदि ए एक दो तीन है तो अवयव एक दो वाले तुल्यता संबंधों की संख्या ज्ञात कीजिए। चलिए संख्या बताइए कि तुल्यता संबंधों वाले कितने संबंध होंगे, तो है ना, तुल्यता संबंधों की संख्या ज्ञात कीजिए। चलिए दो मिनट अगले आपके हैं, जल्दी से प्रयास कीजिए कि एक दो वाले तुल्यता संबंध कितने होंगे। तो किसी सेट के अवयव हैं एक दो तीन, आपको ज्ञात करना है कि इसके तुल्यता संबंधों की संख्या क्या होगी। चलिए लगाइए एक बार। दो कह रहे हैं आप। चलिए देखते हैं अवयव एक दो तीन के तुल्यता संबंधों की संख्या दो है कि नहीं है। इसको हल भी करना आपको आना चाहिए, इसका हल भी मैं आपको बता रहा हूं कैसे इसका हल करते हैं। चलिए ब्राइटनेस सभी लोग बढ़ा लीजिए, थोड़ा सा डार्क अपने पास शीट्स है तो आप लोग को बेहतर रहेगा। चलिए बच्चों देखिए कैसे करते हैं। आपके पास में जो सेट दिया गया है दोस्तों, सेट आपके पास में दिया गया है वन टू थ्री और कह रहा है कि ऐसे तुल्यता संबंध बताने हैं जिसके कि अवयव क्या है एक कॉमा दो। तो एक कॉमा दो को धारण करने वाले तुल्यता, देखो तुल्यता सबसे पहले क्या होता है, सतुल्य होता है, तो वन कॉमा वन भी होगा, टू कॉमा टू भी होगा, थ्री कॉमा थ्री भी होगा। क्यों होगा? क्योंकि स्वतुल्य की परिभाषा कहती है, स्वतुल्य कहता है ईच, वर्ड याद रखना, ईच यानी कि प्रत्येक, प्रत्येक एलिमेंट जो ए के अंदर का होगा उसका खुद का जोड़ीदार ए होगा हर एलिमेंट के लिए। यस, तो one comma one, two comma two, three comma three तो होंगे ही, स्वतुल्य हो गया। अब कह रहा है कि वन कॉमा टू वाला संपर्क कौन सा संबंध, तुल्यता, तो वन कॉमा टू है तो टू कॉमा वन भी होगा। ओके, और अब आप इसको संक्रमक बनाना है, आपको इसको संक्रमक बनाना है तो देखिए इसमें हम कैसे संक्रमक करें इसको, है ना। यदि इसको हम संक्रमक करते हैं तो कौन सा संबंध बनेगा, क्या अभी ये संक्रमक है कि नहीं है, बताओ भाई, क्या ये संक्रमक है कि नहीं है। One comma two, two comma one, three comma three, है ना, क्या ये संक्रमक है कि नहीं है।
बोलो, बताइए जल्दी सभी लोग, संक्रामक है कि नहीं है? बिल्कुल सही बात है, ये संक्रामक है, है ना, क्योंकि इसने किसी रील रूल को नहीं तोड़ा है, और जब तक संक्रामकता के कोई रूल को ना तोड़े तब तक वो क्या हुआ करता है? संक्रामक हुआ करता है, ठीक ना। अभी इसने संक्रामक के किसी रूल को नहीं तोड़ा है। चलिए अब देखते हैं, एक संबंध तो मतलब आपके पास में ये बन चुका है one one two two three three, है ना, वन टू और टू वन, ये हो चुका है। अब देखिए अगला देखते हैं बी सेट, इसी में one one two two three three one two तो रहेगा ही, टू वन भी रहेगा, ओके, और साथ में एक एलिमेंट आपने रख दिया कितना, वन थ्री, तो तुल्यता बनाने के लिए क्या होना चाहिए, इसको थ्री वन भी होना चाहिए, क्योंकि भाई सममित भी तो होगा ना, थ्री वन भी होगा। अब देखिए यहां से वन थ्री और थ्री वन, ठीक है ना, और देखिए अगर वन थ्री बैठा है, थ्री वन बैठा है और वन टू बैठा है तो थ्री टू भी होना चाहिए, तभी संक्रामक होगा। तो यहाँ पे थ्री वन भी उपलब्ध है और यहाँ पे वन टू भी उपलब्ध है, इसलिए यहाँ पे थ्री टू को भी बैठाना पड़ेगा। चलो थ्री टू हो गया संक्रामक, और थ्री टू अगर बैठा है तो क्या होगा, यहाँ पे टू थ्री को भी बैठना पड़ेगा क्योंकि संक्रामक होना है। टोटल कितने एलिमेंट बनेंगे, आठ। ओके, टोटल इसके अंदर कितने एलिमेंट बनेंगे, आठ बनेंगे, ठीक ना। चलिए तो देख लेते हैं, टोटल इसके अंदर three P three, sorry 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 आठ नहीं बनेंगे, अपन को काउंट करने पड़ेंगे। तो देख लेते हैं सारे के सारे बन गए क्या, इसके अलावा और कोई बन सकता है क्या? हम्म, वन टू थ्री और यहाँ पे वन टू थ्री, तो वन का वन से भी है, वन का टू से भी है, वन का थ्री से है, टू का वन से भी उपलब्ध है। हाँ, टोटल नौ पेयर बनेंगे, नाइन। तो काउंट कर लेते हैं, ऐसा बनाने के बजाय one two three four five six seven eight nine, सब के सब आ गए हैं। ऐसा सेट जिसमें सारे के सारे रिलेशन हो, ऐसे रिलेशन को बोलते हैं, ये जो रिलेशन आपके पास बन रहा है इसको बोलते हैं यूनिवर्सल रिलेशन, सार्वभौमिक संबंध। याद रखिएगा, पूछ ले यूनिवर्सल रिलेशन, ठीक है ना। और यूनिवर्सल रिलेशन हमेशा कैसा होता है? यूनिवर्सल रिलेशन हमेशा स्वतुल्य होता, तुल्यता संबंध होता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर सभी परिस्थितियां उपलब्ध होती हैं, तो ये तुल्यता संबंध तो होगा ही। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है टू, क्योंकि दो ही ऐसे संबंध बन रहे हैं, एक ये वाला और एक ये वाला। चलिए बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन तो आसान है, थोड़ा से इसमें संबंध व फलन में समय लगता है। Sine inverse x equal to y, तो x का मान बताना है, x की वैल्यू कहाँ से कहाँ रखी जा सके। तो आपको पता है दोस्तों कि जो x की वैल्यू होती है वो साइन जो हुआ करता है तो आपको x तो देना पड़ता है किसमें, वैल्यूज में, और y आता है एंगल में। तो ऑप्शन देखो सारे y के हैं, ऑप्शन किसके हैं, y के हैं। तो अगर x होता तो x belongs to आप लिखते कितना, माइनस वन से लेकर के प्लस वन, बट y जो आएगा आपका कहाँ तक आएगा, प्रिंसिपल ब्रांच क्या होती है, माइनस पाई बाई टू से लेके प्लस पाई बाई टू। देखिए उपलब्ध है क्या, yes, option number B is correct option. चलिए अगला question, question number three, A is equals to cos alpha minus sine alpha and A plus A transpose equal to I है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको बताना है अल्फा का मान क्या होगा। देखिए जब आप इसको ट्रांसपोज करोगे, जब आप इसको ट्रांसपोज कर दोगे तो ये cos alpha minus sine alpha ही रहेगा और ट्रांसपोज करने के बाद ये कॉस अल्फा ही रहेगा फर्स्ट कॉलम में। करना पड़ेगा इसको सॉल्व, ठीक है ना, बताता हूँ मैं आपको कैसे करेंगे। देखिए चलिए ये देखिए, ये क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। कह रहा है कि ए है भाई, तो ए तो दिया हुआ है हमको, ए कितना दिया है, cos alpha minus sine alpha और साइन अल्फा और क्या कॉस अल्फा है ना, और प्लस ए का ट्रांसपोज, ए का ट्रांसपोज, तो ए का ट्रांसपोज कितना आ जाएगा, cos alpha minus sine alpha, यहाँ पे साइन अल्फा और यहाँ पे कॉस अल्फा। ट्रांसपोज करने के लिए क्या करते हैं, रो को कॉलम से पलट देते हैं। अब इन दोनों को ऐड कर दीजिए, इन दोनों को क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए। तो cos alpha plus cos alpha क्या हो जाएगा, टू कॉस अल्फा, ये माइनस का साइन प्लस का साइन जीरो, ये भी जीरो और यही भी टू कॉस अल्फा, बहुत बढ़िया, इक्वल टू आई है, आई मतलब इकाई आव्यूह वन जीरो जीरो वन। कह रहा है कि बताइए अल्फा का मान क्या होगा, तुलना कर दीजिए, two cos alpha equal to कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, two cos alpha equal to one, cos alpha equal to one upon two. तो जो उपलब्ध ऑप्शन है उसमें अल्फा इक्वल टू कितना होगा, पाई बाई थ्री, यानी कि सिक्सटी डिग्री, करेक्ट ऑप्शन है इसका बी। डन, क्लियर है बच्चों? चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये भी हो गया थर्ड क्वेश्चन डन। अब कह रहा है कि इक्का एक थ्री क्रॉस थ्री कोटि का वर्ग आव्यूह है, तो एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट ज्ञात कीजिए। बेटा फॉर्मूला डायरेक्टली याद कर लीजिए, एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट बराबर डिटर्मिनेंट ए की power n minus one. N मतलब क्या है, कोटि, एन क्या होती है, कोटि, तो एन माइनस वन आपको फॉर्मूला यहाँ पे लगाना है, डिटर्मिनेंट ए की पावर एन माइनस वन का सूत्र लगाना है। फिर से लिख देता हूँ, एडजॉइंट ऑफ ए का डिटर्मिनेंट बराबर डिटर्मिनेंट ए की पावर एन माइनस वन। तो फिलहाल डिटर्मिनेंट ए की पावर कितना कोटि दी गई, तीन, तो तीन माइनस एक, आंसर कितना हो जाएगा, दो। नोट कर लो, डिटर्मिनेंट ए की पावर दो, करेक्ट ऑप्शन फोर्थ का होगा ए। करेक्ट ऑप्शन फोर्थ का कितना होगा, A into adjoint equal to determinant A की पावर, एक मिनट जी, यहाँ पे A into adjoint A equals to इतना ही तो आता है, हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है, नोट कर लीजिए, इसका आंसर जो है गलत दिया गया है, फोर्थ का बी दिया गया है, है ना, फोर्थ का बी दिया गया है, तो ये गलत है। एडजॉइंट ए की पावर जो होती है, डिटर्मिनेंट ए की पावर एन माइनस वन आती है, तो यहाँ पे टू ही आएगा। ये ऑप्शन यहाँ पे आंसर शीट में गलत दिया गया है, नोट कर लीजिए, ये गड़बड़ है। ठीक है बच्चों, क्लियर क्लियर ओके।
Yes sir.
चलिए चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए।
Yes sir.
अगला क्वेश्चन कहा जा रहा है कि फलन x इक्वल टू जीरो पर f x equal to mod x जो है किस प्रकार का फलन है। हाँ ये देखिए, x इक्वल टू जीरो पर मॉड x किस प्रकार का फलन है, तो देखिए फलन बना लीजिए, f x equal to mod x लगभग सबको बनाना मैंने सिखा रखा है, क्योंकि बनाने में आप बहुत जल्दी कर लेंगे, अन्य किसी मेथड से जाएंगे तो थोड़ा समय लगेगा। तो आप क्या करिए कि यहाँ पर ये जो फलन है आप इसको बना लीजिए, बनाने में आसानी रहेगी। तो f x equal to mod x का फलन किस प्रकार का बनता है ये देखते हैं। ये देखिए, ये है f x equal to mod x. तो सबको मॉड एक्स की डेफिनेशन परिभाषा तो याद होनी ही चाहिए। तो मॉड एक्स क्या होता है, पॉजिटिव एक्स होता है जब x is greater than zero, negative x होता है जब x is less than zero, और जीरो होता है कब, जब एक्स इक्वल टू जीरो। बच्चों आप याद कर लो, क्योंकि अगर क्वेश्चन डिफिकल्ट आया मॉड वाला तो यही आपको बचाएगा उस समय, है ना। मॉड एक्स की परिभाषा ही आपको बचाएगी। लिमिट का क्वेश्चन होगा, डेरिवेटिव का क्वेश्चन होगा, इंटीग्रेशन का क्वेश्चन होगा, तब ये परिभाषा ही आपको वहां पर मदद करेगी। तो f x equal to mod x का ग्राफ बना लीजिए, सबसे बेस्ट तरीका है। ये देखिए, ये आपने ग्राफ बना लिया, और इसको ग्राफ बनाने के बाद इसका ग्राफ देखिए, हर पॉइंट पर आप इसको बिना पेंसिल उठाए ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये क्या है, <clears throat> कंटिन्यूअस है, यानी कि सतत है। परंतु ये देखिए नुकीला कोना है और नुकीले कोने पर फलन अवकलनीय नहीं होता है, तो यह फलन क्या होगा, सतत तो होगा परंतु अवकलनीय नहीं होगा। करेक्ट आंसर इसका है सतत तो है परंतु अवकलनीय नहीं। Option number A is the correct. सतत है परंतु अवकलनीय नहीं है। डन।
Yes.
चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दिक को ज्या निकालना तो बहुत आसान हो चुका आप लोग के लिए। दुख देखिए दिक अनुपात कितने दिए यहाँ पे, दिक अनुपात दिया है a equal to three, b equal to minus two और c इक्वल टू सिक्स। यहाँ पे आपके सामने दिक अनुपात दिए हैं। तो दिक कोज्या निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, a upon under root a square plus b square upon c square. तो तीन बटे बस एक बार कर लीजिए, तीन का स्क्वायर नौ माइनस दो का स्क्वायर चार और छः का छत्तीस, नौ और चार तेरह, छत्तीस और तेरह कितना हुआ उनचास, तो तीन बटा उनचास का रूट सात। तो पहला क्या बनेगा तीन बटे सात, दूसरा बनेगा माइनस दो बटे सात और तीसरा बनेगा छः बटे सात। तो तीन बटे सात माइनस दो बटे सात, छः बटे सात, ये करेक्ट ऑप्शन दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर टू है, y इक्वल टू एक्स की पावर x है, तो d square by d x square, बेहद सरल सवाल है। D square by d x square x का हो जाएगा वन, पहली बार जब करोगे तो x का हो जाएगा वन और e की पावर x का e की पावर x, दूसरी बार करोगे तो वन का हो जाएगा ज़ीरो और e की पावर x ही आएगा, तो आंसर कितना आएगा इसका, e की पावर x, क्योंकि दो बार अवकलन करना है। <clears throat> हाँ, अगला question, y equal to x square के x अक्ष तथा x इक्वल टू वन और x इक्वल टू टू से घिरे क्षेत्रफल का भाग है। देखो भाई, y equal to x square तो उल्टा लिखोगे तो आपको दिखाई देगा क्या, x square equal to y। Yes बेटा, कोई डाउट है? हाँ, कोई डाउट है बेटा? देखिए y, y equal to x square है तो और x अक्ष में x equal to one, x equal to two से घिरे भाग का क्षेत्रफल आपको बताना है। तो सबसे पहले कर्व का ग्राफ बनाइए, है ना। तो कर्व का ग्राफ बनाने के लिए जो इक्वेशन आपके पास दी गई है y equal to x square दी गई है, तो इसको x square equal to y के रूप में लिखेंगे आप, तो आपको समझ में आएगा कि अरे सर ये तो पैराबोला है, क्योंकि आपने सिखाया था कि एक पावर दो की और एक पावर एक की, तो पैराबोला होता है कहाँ खुलता है, जिसकी पावर वन होती है, तो ये पैराबोला जाएगा ऊपर की ओर, ठीक है ना। और आपको क्षेत्रफल कहाँ से निकालना है, x इक्वल टू वन से लेके x इक्वल टू टू तक का, यहाँ तक का क्षेत्रफल, ये x इक्वल टू वन है, ये x इक्वल टू टू है, आपको ये क्षेत्रफल निकालना है। तो क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, अगर x की लिमिट है तो dx लगाइए, x की लिमिट वन से लेके टू और dx की जगह क्या आता है, y आता है, क्योंकि y फंक्शन होता है x का। चलिए y की वैल्यू निकालिए, तो x square equal to four, x square equal to y है, तो y is equal to x square ही हो जाएगा, कोई चिंता की बात नहीं है। तो एक्स स्क्वायर वन से लेकर के टू डी एक्स हो गया, x cube by three, okay, और लिमिट कितनी, वन से लेके two, one by three constant है, टू का क्यूब कितना हो गया एट, माइनस कितना वन, आंसर आ गया सेवन बाई थ्री। तो करेक्ट आंसर कितना होगा इसका, सेवन बाई थ्री। देखते हैं ऑप्शन में सेवन बाई थ्री है कि नहीं है, है ना। तो इसका आंसर एक मिनट, सेवन बाई एट वर्ग इकाई दे रहा है, थोड़ा सा कहीं पर मिस्टेक होने के चांसेस हैं, या तो आंसर में मिस्टेक है या तो मैंने मिस्टेक किया, एक बार देख लेता हूँ भाई साहब। हमको यहाँ पर एक चीज़ और ये है कि आंसर जो है एक ही तरफ, एक ही तरफ आएगा, दूसरे तरफ तो आएगा नहीं। x की power three by three, one upon three, हाँ हमारा आंसर बिल्कुल सही है, इनका आंसर गलत है। एट अपॉन में कहीं से नहीं आ सकता है, ठीक है ना। एट अपॉन में मैंने क्वेश्चन सही लिखा, बिल्कुल सही लिखा है, तो एट नहीं आएगा, यहाँ पे थ्री आएगा, सेवन अपॉन थ्री वर्ग इकाई। चलिए बोलो, क्लियर है सभी बच्चों को? डन, आगे बढ़ें। चलिए अगला, दो समांतर रेखाओं में दिक अनुपात क्या होते हैं? अरे भैया दो समांतर रेखाओं के दिक अनुपात समानुपाती होते हैं। दो समांतर रेखाएँ अगर आपके पास में हुआ करती हैं तो इनके दिक अनुपात है, पहले वाले के A one B one C one है और दूसरे के A two B two C two हैं, तो क्या होता है rule, A one upon A two equals to B one upon B two equal to C one upon C two. मतलब समानांतर रेखाओं के जो दिक अनुपात होते हैं वो समानुपाती हुआ करते हैं, समानुपाती A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two.
डन। चलिए, तो ये समानुपाती वाली भी बात क्लियर हो गई है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। समतल two x plus y minus z equal to five के द्वारा एक्स अक्ष पर काटा गया अंतःखंड। बच्चों समतल हट चुका है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, इस क्वेश्चन को मत करिए, है ना। समतल के द्वारा एक्स अक्ष पर काटा गया अंतःखंड। चलिए फिर भी मैं बता देता हूँ क्योंकि आपको इसके आगे जो एग्जाम देना है सी यू ई टी का, उसमें सिलेबस में तो है, तो उसके हिसाब से देख लीजिए बस। यस, तो समतल के द्वारा काटा गया अक्षों पर अंतःखंड, तो बच्चों कुछ नहीं करना पड़ता है। जैसे ये लिखा है two x plus y minus z equals to five, ठीक है ना। तो two x plus y minus z equal to five ये आपके सामने समीकरण दिया गया है। इसमें आप क्या करिए, ये जो दिया है इसको नीचे ले आइए सबके, तो two x upon five plus y upon five और minus minus z upon five equal to one. तो इसको लिख सकता हूँ मैं कितना, एक्स बटे five by two plus y upon five और plus z upon minus five equal to one. ये बन गया बच्चों अंतःखंड रूप, किसका, समतल का। जैसे रेखा का अंतःखंड रूप बनता था <clears throat> वैसे समतल का अंतःखंड रूप बन गया है। क्या होता है फॉर्मूला समतल के अंतःखंड रूप का, x upon a plus y upon b plus z upon c equal to one. अब कह रहा है एक्स अक्ष, तो एक्स अक्ष से काटा गया अंतःखंड क्या होता है, ए। ए मतलब जो एक्स, एक्स के नीचे, तो एक्स के नीचे कौन बैठा है, फाइव बाई टू। तो आंसर कितना होगा इसका, फाइव बाई टू ही होगा इसका आंसर।
तो आंसर कितना होगा इसका? फाइव बाई टू ही होगा इसका आंसर।
चलिए क्लियर है, तो इसका आंसर फाइव बाई टू होगा।
तो इसका आंसर फाइव बाई टू होगा। यस यस।
ये देख लीजिए आंसर इसका फाइव बाई टू ही आ रहा है, ठीक है ना, इसका आंसर है फाइव बाई टू। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से सत्य असत्य कथन को हमको छांटना है।
असत्य कथन को हमको छांटना है।
एक मिनट दीजिए। तो देखिए निम्नलिखित में से सत्य असत्य कथन को छांटने में सबसे पहला जो क्वेश्चन है, अगर ई वन तथा ई टू परस्पर अपवर्जी घटनाएँ हैं तो P E one inter, intersection E two equal to zero होता है। बिल्कुल सही बात है, ये हंड्रेड परसेंट सत्य वचन है कि अगर दोनों घटनाएँ परस्पर अपवर्जी हैं तो दोनों एक साथ घटित नहीं हो सकती हैं, और ये कितना होगा, जीरो होगा। सो ये हो गया सत्य आपका। चलिए P A equal to one by two, P B equal to zero है, तो पी ए अपॉन बी आपको बताना है, ठीक है ना। पी ए अपॉन बी परिभाषित नहीं होगा, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि पी ए बाई बी जो होगा हल होने के बाद वो कितना आएगा, वो आएगा P A intersection B upon P B, ठीक है ना। और नीचे पी बी कितना बैठा है, जीरो, तो आंसर कितना आ जाएगा, अनंत आ जाएगा, इन्फिनिटी आ जाएगा, मतलब परिभाषित नहीं है, बिल्कुल सत्य है ये।
मतलब परिभाषित नहीं है, बिल्कुल सत्य है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किसी रेखीय प्रोग्रामन समस्या में उद्देश्य फलन हमेशा रैखिक होता है। बिल्कुल सही बात है भाई, रैखिक लोगे तभी तो आप इसको हल कर पाओगे, है ना। तो ये भी सत्य बात है, बिल्कुल रैखिक फलन ही होगा तभी आप रैखिक प्रोग्रामन में हल कर पाओगे। इसका बात का मतलब क्या है बच्चों, इस बात का मतलब है कि जो आपके पास जेड होता है वो किस प्रकार का हुआ करता है। आपके पास जो जेड होता है इस तरीके का होता है, three x plus four y, है ना। तो ये रैखिक कहलाती है, ये जो समस्या कहलाती है इसको हम रैखिक समस्या बोलते हैं। चलिए अगला हो गया, किसी रैखिक प्रोग्रामिंग समस्या के लिए संभाव्य क्षेत्र हमेशा रैखिक बहुभुज होता है। देखिए किसी रैखिक प्रोग्रामिंग के लिए संभाव्य क्षेत्र हमेशा रैखिक बहुभुज होता है। देखिए ऐसा नहीं है कि संभाव्य क्षेत्र हमेशा रैखिक बहुभुज होगा, हो सकता है वो खुला भी रहे, है ना, क्योंकि बंद हो गया तो चलो बहुभुज हो सकता है, बट कई बार आपने देखा होगा कि क्षेत्र जो होता है खुल जाता है ऐसे। अब आप इसको बहुभुज तो नहीं कह सकते हो, तो हमेशा के लिए सत्य नहीं है, तो ये क्या होगा, असत्य होगा। बोलो क्लियर, असत्य होगा। अगला देखिए कह रहा है कि कॉस क्यूब एक्स जीरो से लेके पाई का मान जीरो होता है, cos cube x zero to pi. अब आप इसको सॉल्व करना पड़ेगा आपको, कॉस क्यूब एक्स जीरो से लेके पाई का मान शून्य हुआ करता है। चलिए आइए इसको हम बना करके सॉल्व कर देते हैं। Zero to pi cos cube x किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा आइए देखते हैं। यस, तो i is equal to zero to pi, zero to pi cos of cube x, ठीक है ना। चलिए अब आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ी है कि f of two a minus x अगर आपके पास माइनस एफ एक्स आ जाए, f of two a minus x integration में equal to minus f x आ जाए, तो जो इंटीग्रेशन की वैल्यू होती है वो कितनी आ जाती है, जीरो आ जाती है। तो यहाँ पे वही प्रॉपर्टी लगने वाली है। यहाँ पर देखिए आप जीरो और आप इसको जीरो से लेके पाई को two into pi by two के रूप में लिख सकते हैं, क्योंकि पाई का मतलब two into pi by two होता है और अंदर कौन बैठा है, कॉस क्यूब एक्स। तो चलिए अब अपन लगाते हैं क्या, एफ ऑफ एक्स क्या है, एफ ऑफ एक्स आपके पास है कॉस क्यूब एक्स और f of a minus x, two a minus x, two a की जगह कौन बैठा है, पाई, क्योंकि टू ए का है टू ए और दोनों मिला करके two into pi by two कितना हो गया, पाई बन गया। तो f pi minus x, two a minus x देखता हूं तो cos cube pi minus x, सबको पता है कि कॉस 180 माइनस थीटा कितना होता है, माइनस कॉस थीटा, तो ये माइनस कॉस एक्स का होल क्यूब आ जाएगा और बन जाएगा माइनस का कॉस क्यूब एक्स। तो आंसर कितना आ गया, माइनस का एफ एक्स। और अभी अभी मैंने आपको बताया कि अगर f of two a minus x minus f x के इक्वल हो तो इंटीग्रेशन का वैल्यू कितना होता है, जीरो होता है। तो इसका करेक्ट आंसर कितना आएगा, जीरो। बिल्कुल सही है, सत्य है, सत्य है। डन, क्लियर है बच्चों?
क्लियर है बच्चों?
Yes
चलिए अगला ये क्वेश्चन तो मतलब एग्जाम में बिल्कुल मतलब इसको तो एग्जाम ने खरीद लिया इस क्वेश्चन को, है ना, यही मैं कहूँगा, मतलब रख करके आएगा ये, बस ऊपर के नीचे हो जाएंगे। D x upon x square minus a square, तो one upon two a log x minus a upon x plus a, a square minus x square है इसका, तो कितना हो जाएगा इसका, हो जाएगा sine inverse x upon a, x under root x square minus a square, इसका कितना होता है sec one upon a sec inverse x upon a, ठीक ना, याद रखिएगा इसका। अगर वन होता है तो ओनली सेक इनवर्स ए आता है, और यदि आपके पास में वन अपॉन एक्स है under root x square minus a square, तो ये कितना है, ये है one upon a sec inverse x upon a. तो इसको लिख लीजिए क्योंकि एनसीईआरटी में शायद ऐसे आमतौर पे ऐसे जनरलाइज रूप से नहीं दिया गया है, इसको लिख लीजिए। अगला देखिए one upon x square minus a square कितना होता है, तो one upon x square minus a square हुआ करता है log of x plus under root x square minus a square, ठीक है ना। और इसके बाद टेन एक्स का कितना होता है, तो टेन एक्स का क्या होता है, लॉग सेक एक्स होता है, टेन एक्स का होता है लॉग सेक एक्स या माइनस लॉग कॉस एक्स भी बोलते हैं उसको, ये हो गया। <clears throat> डन।
Yes
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रत्येक का एक शब्द में उत्तर दीजिए। ठीक है, यहाँ पर आपको एक शब्द में उत्तर देना है। सबसे पहले x की पावर वन अपॉन एक्स का महत्तम मान, x की पावर वन अपॉन एक्स का महत्तम मान, तो देखिए आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा तब आप इसका महत्तम मान निकाल पाएंगे, ठीक है ना। और यदि आपने क्वेश्चन करा है, काफ़ी बार एनसीईआरटी लगाई है, तो मुझे जैसे रट गया इसका महत्तम मान, इसका महत्तम मान होता है e की पावर वन अपॉन ई, है ना, x की पावर वन बाई एक्स का महत्तम मान, नहीं नहीं, हाँ शायद यही होता है, e की पावर वन अपॉन ई। तो इसको हम सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व होगा देखिए, ये सॉल्व करके मैं इसको बताता हूँ। आपको निकालना है x की पावर वन अपॉन एक्स का महत्तम मान, तो फलन ले लीजिए y बराबर x की पावर वन बाई एक्स। आपको मैंने बता रखा कि फलन की पावर फलन, तो क्या होगा, लॉग लेना पड़ेगा, तो log y equal to log of x की power one by x, so log of y equals to one upon x नीचे उतर आएगा और केवल यहाँ पर क्या आएगा, लॉग एक्स आएगा। बहुत बढ़िया, यहाँ पर ये लॉग एक्स आ चुका है। अब इसके बाद देखिए क्या करना है, आपको डिफ्रेंशिएट करना है, इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे x के रिस्पेक्ट में, तो वन अपॉन वाई है ना, और d y by d x equals to rule लगेगा गुणन का, प्रथम फलन one upon x into differentiation of first into द्वितीय का अवकलन प्लस द्वितीय फलन लॉग एक्स इंटू प्रथम का अवकलन, तो वन अपॉन एक्स का अवकलन कितना होता है, minus one upon x square, ये होता है। So one upon y d y by d x equal to ये हो गया one upon x square minus log x upon x square, ये हो गया।
चलिए इसको आगे सॉल्व करते हैं। So one upon y d by d x है, so one upon y d by d x equals to one minus log x upon x square. So d by d x equals to y multiply by one minus log x upon x square. अब y का मान क्या है, x की पावर वन बाई एक्स है, तो आप यहाँ रख दें x की power one by x, one by x और one minus log x upon x square, ठीक है ना। अब देखिए जीरो होने के लिए केवल एक ही चीज़ सपोर्ट कर रही है, क्योंकि x की power one by x upon x square तो जीरो होने की बात ही नहीं करेगा, क्योंकि अगर आप यहाँ x की जगह जीरो डालोगे तो नीचे भी जीरो हो जाएगा, तो वो क्या बना देगा, उसको अनडिफाइन बना देगा। तो वन माइनस लॉग एक्स ये बना। हम क्या करते हैं अधिकतम या न्यूनतम के लिए,
ये बना। हम क्या करते हैं
अधिकतम या न्यूनतम के लिए हम वन माइनस लॉग एक्स ऊपर वाले फलन को हम जीरो के इक्वल कराते हैं, तो one minus log x equal to zero कराएँगे। तो मैं अधिकतम या न्यूनतम के लिए मैं क्या करूँगा अगले पद में one minus log x equal to zero. क्यों? क्योंकि d by D x को हमको जीरो के इक्वल लेना पड़ता है, तो यहाँ पे वन माइनस लॉग एक्स बैठा हुआ है इक्वल टू जीरो, तो वन इक्वल टू कितना हो जाएगा लॉग एक्स। आप लोग सब जानते हैं कि वन क्या होता है, लॉग ई होता है, तो log e equal to log x हो गया, लॉग से लॉग कैंसिल हो गया, तो आंसर एक्स का मान कितना आ गया, ई है।
आप लोग सब जानते हैं। क्या होता है लॉग
अब आपको अधिकतम या न्यूनतम मान निकालना है। देखो अब यहाँ पर आपसे पूछा क्या है कि इसका अधिकतम मान ये होगा कि नहीं होगा, एक्स वन अपॉन एक्स का महत्तम मान ये होगा कि नहीं होगा। तो x की वैल्यू के पास क्या रख दीजिए, x की वैल्यू के पास आप e रख दीजिए, तो e की पावर वन अपॉन ई आ रहा है, इसलिए ये इसका मान हो जाएगा। ठीक है, डन, क्लियर है?
क्लियर है?
हाँ, तो इसका ये x की पावर वन अपॉन एक्स का महत्तम मान जो होगा कितना होगा, e की पावर वन अपॉन ई। मुकुल हो क्लास में समझ में आ रहा है बेटा?
यस।
अगला देखिए, हाँ बेटा बोलो।
महत्तम मान
हाँ बेटा बोलो।
सर महत्तम मान के लिए डबल डबल
हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो आप यहाँ पे कि सर डबल डेरिवेटिव करना पड़ेगा, मगर देखो बेटा वन मार्क्स का क्वेश्चन है, अब उसने एक ही मान माना है और मेरे पास केवल एक ही बिंदु आ रहा है बेटा, दो बिंदु आए हैं क्या बताओ, एक्स के दो मान आए हैं अपने पास कि एक मान आया?
एक एक
अब एक मान आया है मतलब जो मांग रहे हो वही होगा, दूसरा बिंदु काय को चेक करें, और चेक भी करोगे तो समय हो तो चेक कर लेना डबल डेरिवेटिव लगा करके। अब देखो डबल डेरिवेटिव निकालना कितना खतरनाक रहेगा, अब इसका डबल डेरिवेटिव आप निकालोगे तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी, हो जाएगी ना?
हो जाएगी ना?
यस
हाँ, इसलिए मैंने कहा एक ही मान आया है, अगर दो मान होते तो चिंता करते अपन, अब एक ही मान आया उसमें क्या करें अपन, चलो ठीक है इतना चलता है तो आप ऐसा कर सकते हो। अगर दो तीन मान आते तो फिर सब पे डबल डेरिवेटिव निकाल करके चेक करते। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी त्रिज्या का आर त्रिज्या का वृत्त के सापेक्ष परिवर्तन जब आर बराबर पाँच सेंटीमीटर है। देखो त्रिज्या के सापेक्ष परिवर्तन निकालना है वृत्त का, तो त्रिज्या के सापेक्ष परिवर्तन निकालने के लिए सबसे पहले आपके पास एरिया कितना होता है, पाई आर स्क्वायर. तो आपको कहा गया D A by D R कर दो, तो पाई तो कांस्टेंट है, इसका कितना हो जाएगा टू आर. अब क्या कह रहा है, आर इक्वल टू कितना है पाँच, तो आर की जगह पाँच रख दो, दो पंचे दस पाई, आंसर होगा कितना दस पाई वर्ग सेंटीमीटर पर सेकेंड पर। अच्छा दस पाई, भैया इकाई गलत दी हुई है, देखो D A by D R है ना, D A by D R है मतलब ऊपर क्षेत्रफल की इकाई सेंटीमीटर स्क्वायर प्रति सेंटीमीटर। अगर कहीं पूछ ले ऑप्शन में कंफ्यूज करे इकाई में, तो ऐसे ये होगा सेंटीमीटर, ये गलत लिखी इकाई, इसने तो क्षेत्रफल की इकाई डाल दी यहाँ पे, परिवर्तन की इकाई नहीं है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन, वक्र two x square plus three sine x, भाई प्रवणता भी लंब की हट चुकी है, आपको करना नहीं है। Three sine x plus four cos x का निम्निष्ठ मान। अब आपको इसके लिए मैं शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं कि three sine x plus four cos theta, three sine theta plus four cos theta का निम्निष्ठ मान। देखिए शॉर्ट ट्रिक लिख लीजिए, अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है A sine theta plus B cos theta, तो इसका उच्चिष्ट और निम्निष्ठ मान लिख लीजिए। इसका जो उच्चिष्ट मान होता है वो होता है positive A square plus B square, और इसका जो निम्निष्ठ मान होता है वो होता है negative of A square plus B square. तो ये निम्निष्ठ मान होता है और ये इसका उच्चिष्ट मान होता है। ठीक है, तो फिलहाल आपसे क्या बोला गया है, आपके पास बोला गया है three cos theta plus four cos theta का निम्निष्ठ, तो मैं पहले लगाऊंगा माइनस अंडर रूट थ्री का स्क्वायर नाइन और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सोलह नौ पच्चीस, तो आंसर पच्चीस का रूट कितना आया माइनस पाँच, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा माइनस का पाँच। अब देखो अगर आप बहुत मेहनत करोगे, क्योंकि एक मार्क्स आपको मिलना है, तो एक मार्क्स के लिए कुछ ट्रिक भी आपको पता होनी चाहिए। अब इसके लिए आप मेहनत करोगे, इसको अवकलन करोगे, फिर आप जीरो के बराबर करोगे तो दो बिंदु आपके आएंगे और दोनों पर हल करना पड़ेगा। भाई इतना अच्छे से करने से अच्छा है सीधे आप ये ट्रिक याद कर लो कि उच्चिष्ट मान जो होता है इस प्रकार के फलन का plus under root A square B square से लेके minus under root A square minus B square निम्निष्ठ ये होता है और उच्चिष्ट ये होता है। बोलो क्लियर है?
क्लियर है?
चलो छत्रपाल कहाँ चले गए? यस सर नहीं आ रहा है।
यस सर बोले थे शायद आवाज।
हाँ अच्छा, थोड़ा तेज आवाज़ में बोलो भाई, बुलंद आवाज़ है तुम्हारी।
यस।
चलिए ये वीडियो वायरल होने के बाद पूरा इंडिया तुमको जानने लगेगा, इस बात का ध्यान रखो भाई पढ़ते समय।
जी सर।
वक्र y equal to x cube के वन कॉमा वन पर स्पर्श रेखा का समीकरण बनाइए। आपको अच्छा स्पर्श रेखा हट चुकी है तो इसको भी गोली मारो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अब बड़े बड़े क्वेश्चन आ चुके हैं, दोनों का गुणा करना है ए इंटू बी, बोलिए बन जाएगा नहीं बनेगा?
गुणा करते बनता है।
जाएगा बन जाएगा।
चलिए, जो ना बने तो बोल रोक के पूछना, क्योंकि बड़े क्वेश्चन है तो बहुत कुछ आप पर निर्भर करते हैं कि भाई जब देख के कर लेना कोई दिक्कत वाली। अथवा में देखो बहुत ही आराम से क्वेश्चन आया है, A minus B one minus one zero five plus five हो जाएगा, कर लोगे ए माइनस बी निकाल लोगे। चलिए अगला, x इक्वल टू वन पर सांतत्य की जाँच करना है। ओ हो हो हो, कितना सरल क्वेश्चन दे दिया है भाई, एक ही फलन है तो सीधे सीमा लगा दो, limit x tends to one और टू एक्स प्लस थ्री, लो पानी रखा कह रहा पी के दिखाओ। अरे एक्स की वैल्यू वन पुट कर दो, two into one plus three, two plus three कितना हो गया फाइव। फलन का मान भी पाँच होगा, सीमा की वैल्यू भी पाँच होगी, सांतत्य होगा कि नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, बिल्कुल होगा। बोलो क्लियर है? हाँ अगला क्वेश्चन आ गया, ये आप मुझसे ज़रूर पूछेंगे क्योंकि कितने बार भी पढ़ लें, अवकलनीयता अगर आपको भूले ना तो ऐसा हो नहीं सकता है। चलिए अवकलनीयता का प्रश्न मैं आपको बता देता हूँ। ये आपके पास में अवकलनीयता का प्रश्न है। सिद्ध कीजिए कि मापांक फलन अवकलनीय नहीं है। सिद्ध करना है आपको कि मापांक फलन आपके पास में जो है अवकलनीय नहीं है। चलिए तो दो तरीके की आप याद कर लीजिए। सबसे पहले फलन की प्रकृति लिख लीजिए, फलन की परिभाषा लिख लीजिए। Mod x equal to x कब, जब x greater than zero, minus x कब, जब एक्स लेस देन जीरो, और जीरो कब, जब x equal to zero. Okay, अब दो फॉर्मूले याद कर लीजिए। एक दायां अवकलज, दायां अवकलज इसको बोलते हैं बेटा f dash a plus h. Okay, limit h tends to zero f of, है ना, limit a tends to zero f of a plus h minus f of a upon h, ये होता है। अब बायां अवकलज का फॉर्मूला याद कर लो, f dash a minus h equal to limit h tends to zero f of a minus h minus f of a upon कितना एच। सर ए क्या है? ए वो बिंदु है जिस पर आपको अवकलनीयता ज्ञात करनी है, मतलब ए एक तरीके से मैं कहूँगा टेस्टिंग पॉइंट है जिस पर टेस्ट करना है, तो ए है टेस्टिंग पॉइंट।
जिस पर टेस्ट करना है।
चलो ए आपका क्या है, टेस्टिंग पॉइंट है, तो हो जाए टेस्ट फिर। तो अभी आपका टेस्टिंग पॉइंट क्या है, जीरो है। अभी आपका टेस्टिंग पॉइंट क्या है, जीरो है। तो चलिए सबसे पहले दायां अवकलज एफ और f dash zero plus h,
पहले दायां अवकलन एफ और F dash zero plus
f dash zero plus h equal to कितना होगा, limit h tends to zero f of a की जगह zero plus h minus f of zero upon में कितना एच। सावधान बच्चों, f of zero plus h मतलब जीरो से बड़ा, जीरो से बड़ा मतलब कौन सा फलन होगा, एक्स, और एक्स की जगह क्या रखना आपको, जीरो प्लस एच, तो जीरो प्लस एच क्या होता है, एच ही होता है, और एक्स की जगह एच डाल दो तो कितना आएगा, एच, और एफ ऑफ जीरो मतलब जीरो पर फलन का मान कितना है, जीरो ही दिया है, अपॉन में एच आएगा, तो h upon h equal to कितना हो गया, वन हो गया।
एच आएगा तो h upon h equal to कितना होगा?
वन। सो ये आ गई आपकी दाईं सीमा, दा, सॉरी दायां अवकलज। दायां अवकलज कितना आ चुका है? वन आ चुका है। यस। अब अगला देखते हैं, अगला है बायां अवकलज। तो बायां अवकलज किस फॉर्मूले से निकलेगा? F dash zero minus h equal to f of zero minus h minus of f zero upon minus का एच। चलिए, तो एफ ऑफ कितना हो गया? जीरो माइनस एच हो गया, minus h minus of f of zero upon में कितना एच। आप देखिए जो आपके पास फलन था वो ये था, mod x equal to x जब एक्स ग्रेटर देन जीरो, और एक्स लेस देन जीरो के लिए क्या था? माइनस एक्स था। तो ये जो निगेटिव है ये तो लेस देन जीरो हुआ, तो लेस देन जीरो के लिए क्या होता? माइनस एक्स। तो माइनस और एक्स की जगह पे कौन बैठा है? माइनस एच, और एफ जीरो कितना है? जीरो अपॉन में एच, माइनस से minus cancel, h upon h, ठीक है, और माइनस में भूल गया था, सॉरी, ये माइनस भी होता है, और ये कितना हो गया? माइनस का वन। तो दाईं सीमा कितना आ रही है? दायां अवकलज, दाईं सीमा नहीं, एफ डैश जीरो प्लस एच कितना आया है? वन, और f dash zero minus h कितना आया है? माइनस वन, मतलब अवकलनीय नहीं है।
ये नहीं है।
अच्छे से समझ करके नोट कर लो,
समझ करके नोट कर लो।
ये लो पहले इतना पार्ट देख लो, समझ में आया है तो डन बोल दो, फिर आगे बढ़ें।
डन बोल दो, फिर आगे बढ़े।
देखो फॉर्मूले में आपके पास एफ ऑफ ए आया, अब ए आपके पास पॉइंट है, ए यहाँ पे कितना खेल रहा है? जीरो पे खेल रहा है ना, क्योंकि क्वेश्चन ने क्या कहा है? एक्स इक्वल टू जीरो पर। ये देखो तो इस क्वेश्चन में ए बराबर कितना है? जीरो है, तो एफ ऑफ ए आया, तो एफ ऑफ ए मतलब जीरो पर फलन का मान कितना है? जीरो ही तो है।
मान कितना है? ज़ीरो ही तो है।
डन।
Yes sir.
चलो अगला पार्ट देखो, ये वाला पार्ट देखो, बोलो क्लियर है कि नहीं है?
चलो अगला पार्ट देखो, बोलो क्लियर है कि नहीं है?
आराम से नोट कर लो।
आराम से नोट कर लो।
Yes sir.
हाँ श्री क्लियर है, छत्रपाल क्लियर है?
यस सर क्लियर
देखिए मैं आपको बता दूँ, अवकलनीयता का प्रश्न आया मतलब प्रदेश के 50 से लेके 60% बच्चे क्वेश्चन को देखते ही छोड़ने वाले हैं, लीव कर देंगे देखते ही। 20% ट्राई करेंगे, 30% तो उनका गलत होगा, समझ गए ना। 10% कंफ्यूज हो जाएँगे और केवल 10% बच्चों का ही अवकलनीयता का प्रश्न सही होगा। ये हालत है।
ये हालत।
ठीक है, इसलिए अवकलनीयता का कंसेप्ट एक दो करके जाइए। कारण क्या है? क्योंकि इसके क्वेश्चन एनसीईआरटी में बहुत कम है, इसकी एनसीईआरटी में इसके क्वेश्चन जो हैं बहुत कम दिए हैं, इसकी अच्छे से प्रैक्टिस भी नहीं कराई जाती है, परंतु मैंने आपको जो क्वेश्चन मिल रहे हैं मैं उनको करा रहा हूँ। एक दो क्वेश्चन और कर लीजिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। खैर ये हो गया, सिद्ध कीजिए, ये तो हो गया भाई अपना।
चलिए अब आगे बढ़ते
समाकलन ज्ञात कीजिए इतना, x की power two by three plus one. बोलो बच्चों बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? सीधा सीधा है, पहला प्लस दूसरा करना है समाकलन, बोलो कर लोगे?
करना है समाकलन। बोलो कर लोगे?
कर लेंगे
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, समाकलन करना है one minus sine x upon cos square x, बांट दो, one upon x cos square x कितना हो गया सेक स्क्वायर एक्स, और माइनस कितना हो गया sec x tan x. Sec square x का इंटीग्रेशन कितना होता है टेन एक्स, और सेक एक्स टेन एक्स का कितना होता है सेक एक्स, और प्लस शगुन का सामान सी। बोलो क्लियर है कि नहीं है क्लियर?
का सामान सी। बोलो क्लियर है कि नहीं क्लियर?
क्लियर क्लियर
चलिए डन, ये भी हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं,
अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं।
ये यहां से छब्बीसवां आ गया। चलो अगला देखिए, सत्यापित कीजिए कि फलन इतना जिसमें A B belongs to R अवकल समीकरण इतने का हल है।
छब्बीसवां आ गया।
तो तरीका क्या कह रहा है कि सिद्ध करो कि ये जो चीज है हल है, किसकी हल है?
हल है।
इसकी, इस समीकरण की हल है, इस समीकरण का हल है। तो क्या कर सकते हो, इस समीकरण का इस्तेमाल करके ये बना दो, इस समीकरण का इस्तेमाल करके ये बना दो। तो एक बार डिफ्रेंशिएट करो, दो बार डिफ्रेंशिएट करो और ये समीकरण आपको बनाना है। बोलो करा है इसकी प्रैक्टिस, बन जाएगा कि नहीं बनेगा?
प्रैक्टिस बन जाएगा कि नहीं बनेगा?
चलो करवा देता हूं, ओके। देखिए आपके पास में जो समीकरण दिया गया है वो y is equal to a cos x plus b sin x है। D y by d x equal to करो, a constant है, cos x का होता है माइनस साइन एक्स और प्लस बी साइन एक्स का हुआ करता है कितना cos x। अगेन डिफ्रेंशिएट कर दो, d square y by d x square, a cons a के साथ माइनस को ले आओ माइनस ए, और साइन एक्स का फिर से अवकलन कर दो कितना हो जाएगा cos x, और बी कॉस का कितना हो जाएगा माइनस साइन, माइनस कॉमन ले लो, ब्रैकेट में कितना बच गया a cos x plus b sine x,
Cos x plus b sin
तो d two y by d x two,
d two y by d
d two y by d x two is equal to minus का, अब ध्यान से देखो a cos x plus b sine x क्या था, y था,
x plus b sin x क्या था? Y था।
तो d two y by d x two plus y equal to zero. बोलो क्लियर है, बन गया समीकरण ना?
बोलो क्लियर है? बन गया समीकरण ना?
Yes sir.
हाँ इसलिए अतः क्लियर होता है क्योंकि हल से हमने अवकल समीकरण प्राप्त कर लिया। तो जब उसी के हल से हमने अवकल समीकरण प्राप्त कर लिया तो दिया गया जो हल था वो काहे का हल होगा? वो इसी समीकरण का ही हल होगा। अतः सिद्ध होता है कि दिया गया जो हल है a cos x plus b sine x, वो इस समीकरण का ही हल है। ये हो गया प्रूफ करने का तरीका।
हो गया प्रूफ करने का तरीका।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है d by d x equal to x log x. अवकल समीकरण को हल करना है d by d x equal to x log x. बताओ श्री, किस मेथड से हल करेंगे?
किस मेथड से हल करेंगे?
सर पहले का सर पहले का
बेटा ये समाकलन है, वो है अवकल समीकरण है d by d x equal to x log x.
Equal to x log x.
चलिए देखिए इसको हल करेंगे बेटा चर प्रतिस्थापन विधि से। तो dy को अलग रख लो, x log x को अलग रख लो और यहाँ पे dx ले जाओ। अब दोनों तरफ का समाकलन कर दो बेटा, याद आया?
याद आया?
Yes
हाँ, अब दोनों तरफ का समाकलन कर दीजिए तो dy का कितना हो जाएगा y। अब इसका किस तरीके से करेंगे, आई लेट, आई लेट आ गया लॉग, मतलब पहला लॉग है और दूसरा क्या है, x है। चलो प्रथम फलन गुणे द्वितीय फलन का अवकल गुणांक समाकलन गुणांक माइनस समाकलन ऑफ प्रथम फलन का अवकलन, log x क्या है, प्रथम है, वन अपॉन एक्स इंटू द्वितीय फलन का
समाकलन ऑफ़ द्वितीय फलन का
क्या, द्वितीय फलन का समाकलन, द्वितीय फलन का समाकलन कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर टू का पूर्ण समाकलन।
समाकलन।
चलो x से x क्या कर दीजिए, कैंसिल हो गया, तो y is equal to x square by two log x plus c भी लगेगा। और अपने पास यहाँ पे कितना बच गया, वन बाई टू बच गया है, माइनस वन बाई टू आ गया, इंटीग्रेशन के अंदर x बच गया, प्लस सी लगा हुआ है, तो x square by two log x minus x का कितना हो जाएगा, फिर से एक्स स्क्वायर बाई टू हो जाएगा, तो टू टू जा फोर हो गया, दो दूने चार और प्लस में सी। बोलो क्लियर है कि नहीं है, ये आ गया आपका आंसर,
क्लियर है कि नहीं है, ये आ गया आपका आंसर।
डन।
Done sir. Done sir.
चलिए तो इस तरीके से इसको चर प्रतिस्थापन विधि से हल कर लिया हम लोगों ने। तो ये था हमारा जो मुख्य पेपर, हमारा ऑब्जेक्टिव यहाँ पे कराने का उद्देश्य था, इसमें ऑब्जेक्टिव थे। तो सब्जेक्टिव आप लोग यदि चाहें तो विशेष आपके डाउट हो तो जरूर पूछिए डाउट क्लास में। अब आगे चलते हैं हम लोग, अगला है बोर्ड प्रश्न पत्र 2020 में देखेंगे किस प्रकार के प्रश्न आए हुए हैं। चलिए पहला प्रश्न देखिए, डरा देता है पहला प्रश्न, रिलेशन एंड फंक्शन यानी कि संबंध एवं फलन से आया हुआ पहला क्वेश्चन है।
आया हुआ पहला क्वेश्चन है।
क्या कह रहा है सवाल? सवाल कह रहा है A equal to one two three है तो ऐसे संबंध जिसमें अवयव एक दो और एक तीन हो वो सतुल्य तथा सम्मित हैं, किंतु संक्रामक नहीं है की संख्या बताना है। वाह भाई, तो आपको ऐसे अवयव बताने हैं जिसमें वन टू और वन थ्री हो, सतुल्य हो, सम्मित हो, परंतु संक्रामक ना हो, ऐसे सेट कितने बनेंगे? लियो भाई, तो ए इज इक्वल टू, सबसे पहला मैं ए वन बना रहा हूँ, तो क्योंकि स्वतुल्य बनाना है तो one one two two three three का रहना जरूरी है और वन टू का रहना जरूरी है और वन थ्री का रहना जरूरी है, और क्या रहा है सतुल्य है तथा सम्मित है, सम्मित है तो टू वन का रहना जरूरी है, और कौन है टू वन के बाद थ्री वन का रहना जरूरी है।
बनाना है तो
ये देखिए जी, तो ये जो सेट है
ये जो सेट है
कैसा है, ये स्वतुल्य है और ये सम्मित भी है, परंतु ये संक्रामक मुझे नहीं समझ में आ रहा है। मुझे ये लग रहा है कि ये संक्रामक शायद ना हो। देखिए कैसे नहीं होगा संक्रामक, एक मिनट देख लीजिए पहले कि संक्रामक है कि नहीं है। हम्म, संक्रामक ये कोई रूल को नहीं तोड़ रहा है। वन टू वन टू भी प्रेजेंट है, वन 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 थ्री है तो वन थ्री भी प्रेजेंट है, वन टू है, हाँ ये देखिए, तो ये अभी तक ये क्या है, ये स्वतुल्य भी है और ये सम्मित भी है और साथ ही साथ ये संक्रामक भी है।
साथ ये
तो हमको लेना है कि ये संक्रामक ना हो, तो मैं इसके अंदर एक एलिमेंट ले लेता हूं, क्या, two comma three, one comma three, two comma three. बोलिए बेटा।
सर सर अब संक्रामक हो गया पहले नहीं था।
अच्छा, अब संक्रामक हो गया। नहीं, पहले तो, पहले संक्रामक था क्या कि नहीं था? देखिए
नहीं था
क्यों नहीं था? पहले कौन सा पेयर है जो संक्रामकता तो को तोड़ रहा था, बताओ मुझे। कोई पेयर है जो संक्रामकता को भंग कर रहा था?
कर रहा था।
भाई कौन सा पेयर दिख रहा है जो पहले संक्रामक इसको होने से रोक रहा था? देखो वन टू प्रेजेंट है और टू वन प्रेजेंट है, तो वन टू और टू वन का
और टू वन का
ये देखो वन वन भी प्रेजेंट है, वन थ्री प्रेजेंट है, थ्री वन प्रेजेंट है,
Two comma one one comma
one three present है।
टू कॉमा वन और one comma three. Very good बेटा, बिल्कुल सही। टू थ्री प्रेजेंट नहीं है, बिल्कुल सही। तो ये वाला जो ग्रुप है ये बिल्कुल सही कह रहे हो भाई मुकुल। देखो मुकुल ने पहचाना यहाँ पे कि सर टू कॉमा वन बैठा हुआ है और वन कॉमा थ्री बैठा हुआ है, परंतु टू कॉमा थ्री नहीं बैठा है। टू कॉमा वन बैठा है, बिल्कुल सही बैठा है, वन कॉमा थ्री भी बैठा है, बिल्कुल सही है, परंतु टू कॉमा थ्री नहीं बैठा है, मतलब ये संक्रमक नहीं है। तो पहला आंसर तो ये हो गया कि ये संक्रमक नहीं है। एक
टू कॉमा थ्री नहीं बैठा है मतलब ये संक्रमक नहीं है। तो पहला आंसर ये हो गया कि ये संक्रमक नहीं, एक।
अब दूसरा देखते हैं ए टू। अगर मैं यहाँ पर एक एलिमेंट और भर लूँ,
अब दूसरा देखते हैं ए टू
अगर मैं यहाँ पर एक एलिमेंट और भर लेता हूँ, जैसे मेरे पास देखिए वन वन लेना ही है, टू टू लेना ही है, थ्री थ्री मुझे लेना ही है, वन टू मेरे को लेना ही है, वन थ्री भी लेना है और टू वन भी लेना पड़ेगा और टू थ्री भी लेना पड़ेगा, इतना तो लेना ही पड़ेगा।
लेना ही है।
कितने एलिमेंट हो गए? एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात हो चुके हैं। अगर मैं एक एलिमेंट और ले लेता हूँ, कौन सा ले लेता हूँ मैं? वन थ्री हो गया, टू थ्री हो गया, बताइए कौन सा एलिमेंट लिया जा सकता है?
हो गया, बताइए कौन सा एलिमेंट लिया सकता है?
कोई और एलिमेंट है जो लिया जा सकता है? नौ बनेंगे टोटल ना, तो एक कोई बैठा हुआ है बाहर, है ना। वन टू हो गया है, टू वन हो गया है, वन थ्री हो गया है और थ्री वन हो गया, सॉरी यहाँ पे थ्री वन था। अगर मैं यहाँ पे टू थ्री लेता हूँ तो सममित बनाने के लिए, सममित बनाने के लिए मेरे को थ्री टू भी लेना पड़ेगा, और ऐसा मैं करता हूँ तो ये तो संक्रमक हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? एक ही आएगा। इसका करेक्ट आंसर कितना होगा? एक।
पड़ेगा और यह एक ही आएगा। इसका करेक्ट आंसर कितना होगा? एक।
बोलो क्लियर है?
क्लियर है?